अभी कल exit poll आये हैं मेरे से लिखवा लो सारे exit poll फरजी हैं बिलकुल फरजी हैं एक exit poll वाले ने राजस्थान में टोटल 25 सीट है उसमें 25 में से 33 दे दिये उन्होंने बीजेपी को उपर से आया होगा बही बीजेपी को जादा देने हैं तो उसने का मोदी जी क्या याद रखोगे आप भी आपको 25 में से 33 दे दिये हैं तो पूरा का पूरा फरजी है पूरा exit poll फरजी है लेकिन असली मुद्ध यह है इनको गिंती से तीन दिन पहले फरजी exit poll कराने की क्या जरूरत थी यह समझने वाली बात है मेरे को भी समझ नहीं आया कई सारे लोगों की कई सारी बातें चल रही है एक यह चल रहा है कि इन्होंने मशीनों का घुटाला कर दिया लेकिन मैंने संदीप पठक को भी बोलाया और मैं सारे इंडिया गडवंदन की पार्टियों को बोलना चाहता हूं अपने अपने counting agent को बोल दो पूरी तरह से सतर्क रहे आखरी तक अगर हार भी रहे हैं पीडिया जाते हैं उठके नहीं जाना सब से लास्ट में रैंडम जितने बूत होते हैं यह मैशीनों स्की परचियां पड़ती है उन परचियों में से 5% परचियां उठाई जाती है उन पाँच परसेंट इवियम की matching वीवी पैट की शलिप से कराई जाती है वी वी पैक पे जो slip है उसकी counting होती है जैसे ballot paper की counting होती थी और उसकी counting और EVM की checking होती है दोनों की एक भी machine अगर match ना करे तो वहाँ चुनाव रद कर दिया जाता है तो अगर आपने ये checking कर ली वहाँ पे तो इसका मतलब फिर EVM का घुटाला हम बचा सकते हैं फिर EVM के घुटाला अगर कर खा इन्होंने तो हम उसको expose कर सकते हैं तो सब लोगों ने last तक रुक के आपका candidate हार भी रहा है तब भी आखरी तक रुक के आपको ये EVM की checking करा के आन एक थोरी ये चल रही है कि इन्होंने इतना ज़्यादा सीटें इसलिए दिखाई क्यूंकि इनके लोगों ने share market में invest कर रखा है और कल जब share market के खुले तो bumper होगा तो ये अपने share बेच-बाच के अब खुद तो निकल लेंगे बाकी एक थोरी ये चल रही है कि अफसर शाही पे दबाव डालने के लिए अगले तीन दिन में अफसरों से उल्टे सीधे काम कराने के लिए एक माहौल बना दिया गया भई आ तो हमीं रहे हैं तो हमारी बात आ हमानों ऊल्टे सीधे काम करो काहौंटिंग में गडबड़ कराएंगे सब कुछ करेंगे लेकिन फिर से मैं कह रहा हूं हपने को अफने काउंटिंग एजेंट आ और को प्रतहिकर अग manufacturing करके भीजना और अपने को चोकन रहना हैं बाद में हम कहते रहे हैं इन्होंने ये कर दिया उसको कोई फाइदा नहीं होगा अभी अपने को चोकनना रहना है एक छोरी ये चल रही है कि अगर इन्होंने कली कम सीट दिखा दी होती एक्जिट पॉल वालोंने तो हो सकता है कि इन दोनों के खिलाफ आरेसस में और बीजेपी में कली बगा नहीं बन रही है ये एक्जिट पॉल से घबराने की जूरती नहीं ये माइंड गेम है इनका माइंड गेम खेल रहे हैं आपको डिस्करेज करने के लिए डिप्रेशन में डालने के लिए बिलकुल नहीं जाना आप इस उस से जाओ कि आप जीत रहे हो आप अपने उस आपकार्टी का या किसी नेता विशेश का नहीं है यह चुनाव इस देश को बचाने के लिए इस देश में जनतंत्र को बचाने के लिए जिसके लिए भगत सिंग गांदी जी सब लोग लड़े थे वही माहौल आज है जिस तरह से हमने अंग्रेजों को अटाया था आज इ मैं तहे दिल से सुप्रीम कोट का शुक्रियादा करना चाहता हूं बहुत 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 उन्होंने चुनाव प्रचार करने के लिए मुझे ये महलत दी थी 21 दिन कल पूरे हुए अब यहां से मैं सीधा तिहाड जा रहा हूँ ये 21 दिन मेरे लिए बहुत विस्मरनी हैं मैंने एक भी मिनिट खराब नहीं किया राद दिन 24 घंटे देश को बचाने के लिए परचार किया है केवल हम आदमी पार्टी के लिए परचार नहीं किया सारी पार्टी के लिए परचार किया बंबई भी गया भीवंडी भी गया हर्याना भी गया उतर प्रदेश भी गया पंजाब भी गया जमशित पूर भी गया कि जहां मौका मिला जहां जिसने बुलाया उसी के लिए परचार करने के लिए गया। देश बचाने के लिए। मेरे सामने देश था। आम आदमी party इंपोर्टन नहीं है। आम आदमी party secondary है। पहली हमारे लिए देश है। तो मैं दिल्ली के लोगों को कहना चाहता हूँ आज मैं दुबारा आज आपका बेटा दुबारा जेल जा रहा है इसलिए नहीं कि मैंने कोई भरष्टाचार किया है इसलिए कि मैंने ताना शाही के खिलाफ आवाज उठाने की जुरूरत की है इस परचार के दौरान एक सबसे बढ़िया बात ये होई कि सारे देश के सामने प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने ये कबूल किया कि उनके पास मेरे खिलाफ रत्ती भरवी सबूत नहीं है हम कहते थे ना जब भी हमसे पूछा जाता था कि भाई ये कह रहे हैं सौकरोड रिश्वतली, सौकरोड रिश्वतली वो सौकरोड कहां गया पांसो से ज़्यादा जगया तुमने रेड मार ली कहीं चवन्नी मिली ओ, ठन्नी मिली ओ, एक रुपया मिलाओ कहीं हमने खर्च किया हो कहीं कैश पढ़ाओ कहीं लॉकर में मिलाओ कहीं स्विस बैंक में मिलाओ कहीं 54 नहीं मिली तो पैसा कहां गया तो एक टीवी चैनल के इंट्रिव्यू में उस टीवी वाले ने मोधी जी से पूछा कि प्रधान मंत्री जी ये केजरी वाल चारों तरफ कहता घूम रहा है कि आपके पास उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं है आपके पास उसके खिलाफ कोई रिकवरी नहीं है फिर आपने उसको गिरफतार कैसे कर रखा है पता है प्रधान मंत्री जी ने क्या कहा प्रधान मंत्री जी कहते हैं मैं मानता हूं कि केजरी वाल के खिलाफ कोई सबूत नहीं है मैं मानता हूं कि केजरी वाल के खिलाफ कोई रिकवरी नहीं है क्योंकि केजरी वाल अनुभवी चोर है चलो मान लिया मैं अनुभवी चोर हूं तुम्हारे पास सबूत तो नहीं है तुम्हारे पास रिकवरी तो नहीं है तो यूँ ही डाल दिया मेरे को जेल में बिना सबूत के डाल दिया मेरे को जेल में बिना रिकवरी के डाल दिया जेल में देश के इतिहास में 75 साल में सबसे ज्यादा बहुमत से आई हुई सरकार है एक बार सत्तर में से 67 सीट दूसरी बार सत्तर में से 62 सीट 55 परसेंट से जादा वोट शेयर इतने भारी बहुमत वाली सरकार के मुख्य मंत्री को आपने बिना सबूत के जेल में डाल दिया यही तो ताना शाहिए कि जिसका मन करेगा मैं उसी को जेल में डाल दूँगा जिसका मन करेगा उसी को जेल में डाल दूँगा और पूरे देश को मेसेज दे दिया कि अगर मैंने केजरी वाल को फरजी केस में जेल में डाल दिया तो तुम्हारी तो अकाती क्या है किसी को भी पकड़ के जेल में डाल दिया इसी तानाशाही के खिलाफ लड़ रहा हूं मैं और इस किसम की तानाशाही अपने देश को बरदाश्त नहीं है बगत सिंग ने कहा था ना कि जब सत्ता तानाशाही हो जाए तो जेल जिम्मेदारी बन जाती है सबकी जिम्मेदारी है जेल में जाना इसके खिलाफ अवाज उताना भगत सिंग के चेले हैं भगत सिंग देश को बचाने के लिए देश को अजाद कराने के लिए जेल गए थे भगत सिंग देश को अजाद कराने के लिए फांसी पे चड़े थे हम देश को बचाने के लिए जेल जा रहे हैं इस वार जब जा रहा हूं मुझे नहीं पता अब मैं कब वापस आऊंगा मुझे नहीं पता ये क्या करेंगे मेरे साथ जेल में लेकिन मुझे कोई परवानी है जो मर्जी करें अगर भगत सिंग फांसी पे चड़ गाए मैं भी फांसी पे चड़ने के लिए तयार हूं मेरे मेरे शरीर का एक एक कत्रा इस देश के लिए मेरे शरीर के खून की एक एक बूंद इस देश के लिए मेरे जीवन का एक एक पल देश के लिए अभी मैं मैं अभी राजगाट गया था सबी साथियों के साथ महात्मा गांधी की समाधी पे हम लोगों ने श्रद्धान्जली दी गांधी जी ने हमारे देश से तानाशाही का अंद किया था वो हमारे लिए प्रेरना स्त्रोत हैं उसके बाद हम कुनॉट प्लेस गए हनुमान मंदिर वहां पे हमने हनुमान जी के मंदिर में जाके हनुमान जी का अशिरवाद लिया चार तारिख को भी मंगलवार है भली करेंगे बजरंग भली करेंगे की नहीं करेंगे बोल बजरंग भली की इनका नास करेंगे ताना शाहों का नास करेंगे अपने को किसी व्यक्ति विशेश से अपनी कोई दुश्मनी नहीं है अपनी दुश्मनी ताना शाही से है, ताना शाही बरदाशनी है अपने को तो चार तारिक को भी मंगलवार है और बजरंग बली का मेरे उपर पार्टी के उपर बहुत आशिरवाद है, देश के उपर बहुत आशिरवाद है मैं प्रार्थना करने गया था बजरंगबली को की है बजरंगबली मेरे देश को बचा लो तो मैं सभी आप सब लोगों का सभी साथियों का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ बहुत साथ मिला आप लोगों का इन 21 दिनों में अब जब भी मैं लोट के आऊंगा फिर मिलेंगे आप लोगों से तब तक के लिए अलविदा